इंडियन सिंपल कीचेन आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको चुरमुर चाड बनाना सिखाऊंगी जिसे बनाना काफ़ी आसान है इसे बनाने में आपको बिलकुतीन से 4 ही मिनट लगने वाले है और ये खाने में काफी ज़्यादा चट पटा और काफी ज़्यादा टेस्टी होता है किसी भी ठेले वाले के पास वाली चिर्मुर चाट का जो मज़ा होता है वो आज हम घर पे लेने वाले हैं गाइस क्योंकि इसे हम बिल्कुल उसी तरीके से बनाएंगे और बिल्कुल सेम एसी तरीके से सर्थ भी करने वाले है तो चलते हैं अपने किचन की तरफ और जांते हैं इस प्यारी सी या बिल्कुल टेस्टी सी रेसेपी का राज रात बन गई तो फूल मस्ती, फूल एंचुआमेंट के साथ चलिए शुरू कर लेते हैं बना लेना चूरमूर को तो इस चूरमूर चार्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार छोटे साइस के आलूओं को मैश कर लिया है मैंने इसे बहुत ज़्यादा मैश नहीं किया है, इसकी गुटलिया आपको दिख रही होंगी और इसे के साथ मैंने यहाँ पे पांच बूरिया ले ली है और ले लिया है, कटा हुआ प्यास, मैंने यहाँ पे एक छोटे प्यास को विल्कुल बारी कट कर लिया है और ले लिया है धनिया का पत्ता, धनिया का पत्ता भी हमें बारी कट कर लिया है एक हरीवर्च ले लिया है, जिसे बारी कट कर लिया है इमली का रस ले लिया है, और उसी के साथ मैंने हाँ पे कुछ मसाले ले लिया है मसालों में मैंने ले लिया है 1 teaspoon red chili powder, 1 teaspoon धनिया powder, 1 teaspoon काला नमक, 1 teaspoon भूना जीरा powder और स्वात के अनुसार नमक चलिए यह सब चीजों के साथ में शुरू कर लेते हैं, बना लेना अब देख सकते हैं, मैंने एक बावल में आलू को ले लिया है, अब हमें इसमें मसालों को आड कर देना है, तो सबसे पहले मैं इसमें डाल दूँगी स्वात के अनुसार नमक नमक डालने के बाद में मैस में डाल दूँगी धनिया पाउडर तो मैंने समें वंटी स्पोन डाल दिया है धनिया पाउडर धनिया पाउडर डालने के बाद में मैस में डाल दूँगी भूना जीरा पाउडर तो वंटी स्पोन ही मैस में डाल दूँगी ड्रेट चिली पाउ पत्ता और प्यास भी मैंने स्में अट कर दिया है अब मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्च सारे चीज़ों को डालने के बाद में हमें से बल्कुल साफ हाथ से मैश कर लेना है तो मैंने से पूरियों को भी अट कर दिया है हाथों से इस तरीके से पूरियों को आपको तोड़ते हुए आलू में डाल देना है अब मैं इसमें इमली का पल्प भी डाल दूंगी इमली का पल्प डालने के बाद में आपको अपने हाथ को बिल्कुल साफ कर लेना है और इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से mix कर देना है गाईस बिल्कुल हमें उसी तरीके से mash करना जिस तरीके से ठेले वाले से बनाते हैं बट हमें साफ सफाई का ज़्यादा देहान रखना है क्योंकि हम इसे घर पे बना रहे हैं आप देख सकते हैं आलू को भी मैंने अच्छी तरीके से mash कर लिया है बहाँ जादा इसे mash नहीं करना होता है मैंने इसमें डाल दिया है इमली का पल्प उपर से और इसी के साथ मैं फिर से पूरी को तोड़ कर उपर से सर्फ कर दूंगी अपने प्लेट को तो हमारा जो प्लेट है चुर्मूर वाला वो बिल्कुल रेडी हो चुका है आप देख सकते हैं काफी इसली मैंने सर्फ रेडी कर लिया है तो इस तरह की चार्ड बना कर जब भी आप कामन करें आप अपने घर पे नजवाय कर सकते हैं वो भी बिल्कुल साफ सफाई के कि जब भी हम किसी भी मार्केट वाली चीज़ को घर पे बनाते हैं वो भी बिल्कुल उसी तरीके से तो इसका मज़ा भी दोगुना हो जाता है तो मैं उम्मित करती हूँ कि आपने सीख लिया होगा कि चुर्मूर चार्ट आप इसली अपने घर पे किस तरीके से बना सकते ह हैं तो पेज़्चनल सब को सुर्फ करें सभी को बहाँ जादा पसंद आएगी तो जरूर बनायाए जरूर खाएं जरूर इंचोआए करें कमेंट करके मुझे जरूर बताए क्याक आपने से एक इससी तरीके से बनाया है और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें बल आइकन प्रेस जरूर करें जिससे आपको मेरे हार लेटिस टुडियो की नाटिफिकेशन काफी इसली मिल जाएगी तो मिलती हूँ आप से फिर से ऐसी ही आसान सी अविल्कुल घरेली सी रेसिपी को ले करके तिल देन बाई बाई गाईज झाल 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 झाल